के ऊपर बजाज जो चल रहा है वही डोमिनार के अंदर है, वही एन एस टू हंड्रेड के अंदर है, वही आर एस टू हंड्रेड के अंदर है, और अभी एक और अपकमिंग नई बाइक आने वाली है उसके अंदर भी सेम है। यहाँ पे ना इंडिया को कुछ सीखने की जरूरत है कि एक प्रोडक्ट को आपका जो चेजिस है वो डिजाइंड है बहुत अच्छे से, वो हल्की भी है इससे। सो यार आप सभी का welcome मेरी नई वीडियो के अंदर। और ना आज हम लोग बात करने वाले हैं कुछ ऐसी बाइक्स के बारे में जिनको शायद आप लोग नहीं जानते होंगे या फिर जानते भी होंगे, और बेसिकली मैं कह सकता हूँ कि 50% लोग तो जानते ही नहीं होंगे इन बाइकों को। जैसे एक पाकिस्तानी ब्रांड है, वो मतलब बहुत सारे ब्रांड डील करते हैं, सिग्मा करके कोई ब्रांड है वो डील करता है, या फिर और भी ब्रांड्स है वो भी डील करते हैं। और ये बजाज बेसिकली इंडिया में डील करता है, बजाज आर एस टू हंड्रेड बनाता है, उसके कितने सारे क्लोन चाइना में या फिर पाकिस्तान में अवेलेबल होते हैं। अभी हम लोग ना बात करते हैं, सबसे पहले आपको ओवरऑल लुक दिखाता हूँ।
Was it the voice? Was it the fire?
तो यार ये कुछ ओवरऑल लुक था, और इसमें मैं कुछ कह सकता हूँ कि भाई कुछ भी अलग अलग नहीं है, सब कुछ बिल्कुल सिमिलर है। और कहूँ कि यार एक तरह से ना क्लोन कॉपी है ये। अभी कुछ और चीज़ों पे बात करते हैं। सबसे पहले ना यार टायर साइज की बात कर लेते हैं। टायर इसमें 130 सेक्शन का मिल जाता है आपको। ये मैं इंडिया वाली आर एस टू हंड्रेड के बारे में बात कर रहा हूँ जो असली ब्रांड की है, है ना। तो इसमें आता है टायर वन थर्टी सेक्शन का, और फ्रंट में आपको मिलता है हंड्रेड सेक्शन का टायर, जो कि बजाज अगेन एक चीज में पीछे है, क्योंकि वहीं पे लियोन में मिल जाता है हम लोगों को एक सौ पचास नंबर का पिछले वाला टायर और भाई एक सौ दस नंबर का फ्रंट टायर। तो भाई यहाँ पे तो मुझे लग रहा है कि चाइनीज चाइना वाले थोड़े से आगे हैं। अब इंजन रिप्लेसमेंट की बात पे आया था कि इंजन कितने सीसी का मिलता है। यार देखो ये नंबर से जो आती है आर एस टू हंड्रेड इंडिया में टू हंड्रेड सीसी का liquid cooled six speed manual gear का जो है इंजन है। और अगर मैं लिफान की बात करूँ, लिफान लियोन टू फिफ्टी या फिर टू हंड्रेड, मतलब ये चाइना के ऊपर है कि वो कौन सी बाइक में कौन सा डालता है, अलग अलग ब्रांड्स के अलग अलग इंजन स्पेसिफिकेशन है, वैसे बिल्कुल सेम बाइक है। तो उसमें आता है भाई टू फिफ्टी सीसी का लिक्विड कोल्ड इंजन, अगेन वो आ गया। Top speed one forty four kilometre per hour हम लोग इंडिया में क्लेम करते हैं, और पाकिस्तान में तो भाई क्लेम करने वाली रोड ही नहीं है। वैसे जो लिफान है वो उसको क्लेम करता है one forty five kilometre per hour की स्पीड क्लेम करता है, तो यहाँ पे भी वो एक नंबर से केवल आगे है। अब बात आती है बजट में। अब यहाँ जो पीछे होगा वो जीत जाएगा, लेकिन अगेन बजट में जो दो लाख रुपए का बजट अब दो हज़ार तेईस वाली जो आर एस टू हंड्रेड आ रही है वो दो लाख रुपए के बजट के अंदर आ रही है। और अगर मैं बजट की बात करूँ लिफान की, तो भाई ये थोड़ा सा ना बहुत ज़्यादा गलत चीज़ है। दो लाख अस्सी हज़ार की वहाँ पड़ रही है विदाउट टैक्सेस, और टैक्स लगाने के बाद में तीन साढ़े तीन की पड़ती है। बट देखा जाए तो ठीक है। अब फ्यूल टैंक की अगर मैं बात करूँ, भाई इतना पैसा आप क्यों पे कर रहे हो, तो इंडिया वाली जो आर एस टू हंड्रेड है वो बारह लीटर का फ्यूल टैंक है, और जो बाहर वाली आर एस टू हंड्रेड है पाकिस्तान वाली, उसमें चौदह लीटर का फ्यूल टैंक है, तो इसलिए आप पे कर रहे हो। कलर्स की बात कर लेता हूँ, इंडिया में बहुत डिसेंट कलर आते हैं, ब्लू रेड ब्लैक। वाह क्या क्या स्कीम है यार। अब बात करते हैं पाकिस्तान की, तो वहाँ पे आता है रेड ग्रीन येलो। भाई इन लोगों को बस कलर की भी नहीं होती सेंस, वरना अब तक इनकी बाइक हमसे आगे है। पावर की बात कर लेते हैं, आर एस टू हंड्रेड निकालती है पच्चीस पी एस की रो पावर, लेकिन अब जो नए वाला मॉडल है उसमें twenty four point five P S की हो चुकी है। लेकिन पांच साल पहले वाली जो लियोन टू फिफ्टी है वो कितनी निकालती है, twenty four point five P S. और भाई इसके ना देखो मीटर में देखो, यहाँ पे गियर इंडिकेटर, यहाँ पे भाई फ्यूल इकोनॉमी, यहाँ पे टाइम, यहाँ पे हर चीज दिख जाती है। Same to same R S two hundred वाला मीटर है, जो दो हज़ार तेईस में जो अपडेट निकाला ना आर एस टू हंड्रेड में, वो पांच साल पहले इनकी लियोन में आ चुका है अपडेट। तो एक चीज़ देखो, वो लोगों के पास ना बाइकें महंगी है, चाइनीज़ है, बट फीचर्स के मामले में आगे हैं वो हमसे बहुत। मतलब मैं ये मानता हूँ कि लियोन वाली जो आर एस टू हंड्रेड है, अगर वो उसके सेम फीचर्स हमारे वाली आर एस टू हंड्रेड में आज से पाँच साल पहले होते तो शायद आर वन फाइव एक अराइवल ना होती आज आर एस टू हंड्रेड की। बट अगेन फीचर्स की वजह से ही बजाज हमेशा पीछे है। अब यार एक चीज़ आप लोग और देखो कि इन लोगों ने ना इस बीच में रिलायबल और बहुत लाइट वेट बाइक बनाई हुई है। और आर एस टू हंड्रेड जो इंडिया में आती है उसका जो चेजिस है वो बहुत हैवी है। वो जो चेजिस सिस्टम के ऊपर बजाज जो चल रहा है वही डोमिनार के अंदर है, वही एन एस टू हंड्रेड के अंदर है, वही आर एस टू हंड्रेड के अंदर है, और अभी एक और अपकमिंग नई बाइक आने वाली है उसके अंदर भी सेम है। बट अगेन जब मैं बात करता हूँ भाई इस पाकिस्तानी लियोन बाइक की, जिसका मैं नहीं मानता कोई, मतलब यार ये तो कंपेयर करने वाली चीज भी नहीं मानता था मैं इसको, बट अब देख रहा हूँ उसका जो चेजिस है वो डिजाइंड है बहुत अच्छे से, वो हल्की भी है इससे। तो यहाँ पे सोचने पे आप मजबूर हो जाते हो कि भाई चलो ठीक है, मैं एक चीज मानता हूँ, आप लोग बोल रहे हो कि यार इंडिया में तो आती नहीं है, फिर कंपेरिजन किस बात का, देखो यार कंपेरिजन बनता है इस बात को लेके कि इंडिया में जो कंपनियां कर रही है ना उनसे भी अच्छा कोई कंपनी कर रही है, और अगर इंडिया उन चीजों को फॉलो कर ले तो शायद से हमारी बाइकें सबसे आगे होंगी। यही है यार कि पाकिस्तान की बाइकों में देखो फीचर्स आपको बहुत सारे मिल जाते हैं, टायर सेक्शन आपको बड़े बड़े मिल रहे हैं, बस बजट पे इंडिया देखो जब वो वाली बाइक दो लाख अस्सी हजार की जो पड़ रही है वो जब इंडिया आएगी तो एक लाख अट्ठावन हजार की पड़ेगी इंडियन करेंसी के हिसाब से। इसके अकॉर्डिंग वो आर एस टू हंड्रेड से सस्ती पड़ रही है। तो अगर कल को लॉन्च हो जाती है तो आर एस टू हंड्रेड का एक बहुत अच्छा अराइवल है, बट इंडिया में लॉन्च नहीं होगी जस्ट बिकॉज कि इंडिया में उस पर आते ही कंपनी केस फेस कर देगी डिजाइन कॉपी करने का, तो इंडिया में वो आएगी भी नहीं। यार सबसे पहले ना मैं लुक्स की बात कर लेता हूँ। देखो लुक्स दोनों बाइकों का यार सिमिलर है, इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है कि उसका अलग है उसका अलग है, थोड़ा बहुत चेंजेस है। और चेंजेस के अंदर जो look Chinese R S two hundred का है, बहुत लोग मेरी बात को यहाँ बुरी मान लेंगे, लेकिन जो चाइनीज आर एस टू हंड्रेड है उसका लुक कहीं ना कहीं अच्छा है इससे, क्योंकि उसके जो चेजेस में जो वेंट्स बनाए हुए ना वो कटिंग वाले, वो यार भाई मैं कहता हूँ लाइट वेट तो कर ही दिया, चीज बड़ी प्यारी है। अब बात करते हैं भाई रिलायबिलिटी की। तो यार जितने भी रिव्यूज मैं पढ़ रहा हूँ इनके, जितने भी पाकिस्तानी लियोन टू फिफ्टी के मैं रिव्यूज पढ़ रहा हूँ, उसमें अभी तक भी कोई रिलायबिलिटी का इशू नहीं है। जैसे हमारे यहाँ पे क्या होता है बजाज के साथ में कि जैसे मेरी बाइक के साथ इशू हुआ था डोमिनार के, तो उसमें भी यही है कि भाई अभी तक कोई रिप्लाई नहीं है, बाइक जल गई तो बजाज उस पर कोई रिप्लाई नहीं करता। तो लेकिन वहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है भाई, वहाँ पे रिप्लेसमेंट वारंटी होती है, और भाई रिप्लेसमेंट वारंटी जब कोई कंपनी देती है ना, मैं नहीं मानता कि उससे अच्छी चीज कोई हो सकती है। तो रिलायबिलिटी में देखो नो डाउट वहाँ के लोग अगर बोल रहे हैं तो वही रिव्यूज के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ, मेरा कोई पर्सनल ओपिनियन नहीं है कि भाई हमारे यहाँ से बढ़िया सर्विस पॉइंट वहाँ पे उनको मिल रहा है चाइनीज बाइक के साथ में। अब बात आ जाती है भाई power to weight ratio. Power to weight ratio के अंदर जो पाकिस्तानी आर एस टू हंड्रेड है, मैं आर एस टू हंड्रेड ही बोलूंगा उसको कुछ टाइम के लिए, तो क्योंकि यार कंफ्यूजन बहुत क्रिएट हो रहा है। तो जो पाकिस्तानी आर एस टू हंड्रेड है ना यार, वो पावर टू वेट रेशियो में हमसे आ गए भाई। उन्होंने चेजिस के वो जो कटिंग की हुई है ना, वो चेजिस की कटिंग भाई मैं कहता हूँ गजब। यहाँ पे ना इंडिया को कुछ सीखने की जरूरत है कि एक प्रोडक्ट को आप पांच से छह साल तक एक मार्केट में सेम टू सेम अगर रगड़ रहे हो ना तो यार ये चीज गलत है। देखो यहाँ पे मैं इंडियन ब्रांड की कोई बुराई नहीं करना चाहता हूँ, ना मैं बुराई कर सकता, क्योंकि यार आई लव इंडियन ब्रांड्स और मैं शुरू से बजाज चलाता हूँ। बट अगेन बजाज क्या करता है, अपडेट नहीं देता यार। जैसे हीरो जैसे ब्रांड्स भी ना एक्सपल्स जैसी बाइकों में जिनको कोई पूछता नहीं है, ऐसी बाइकों में भी अपडेट दे रहे हैं भाई। मैं कह रहा हूँ एक्सपल्स जैसी बाइक में जिसमें जीपीएस नेविगेशन का कोई फंक्शन मतलब लोग सोचते भी नहीं दूर दूर तक, उसमें भी जीपीएस नेविगेशन का फंक्शन आ रहा है, और बजाज अगेन ये चीजें अपडेट नहीं करता। तो भाई देखो पाकिस्तानी बाइकों के मुकाबले बजाज आगे है। अगर मैं हीरो का कंपैरिजन करूंगा तो फिर पाकिस्तानी बाइकें फेल हो जाएंगी, ये चीज भी सच है। देखो यार एंड ऑफ द डे मैं एक ही बात कहूंगा, पाकिस्तानी बाइकें बेटर तो हैं बट रिलायबल कितनी है देखो वो हमने कभी चला के नहीं देखी ना हम लोगों को पता रिलायबल कितनी है, आई डोंट नो. बट हाँ बेटर तो है यार, फीचर्स जब ज्यादा मिलते हैं आपको सेम चीजों के साथ में तो बेटर तो है। अब देखो आर एस टू हंड्रेड कोई लोहे की बाइक तो है नहीं पूरी कि भाई चलो वहाँ का लोहा सस्ता होगा यहाँ का महंगा होगा, ऐसा कुछ सीन नहीं है। तो पाकिस्तानी बाइक्स पे देखो कहीं ना कहीं ट्रस्ट इश्यू हो सकता है, बहुत सी बार कंपनी भाग जाएगी ये नहीं पता, बस थोड़ा बहुत वो इश्यू और कुछ नहीं है। अब देखो यार बहुत लोग मुझे बोलेंगे कि यार तेरे को हेट बोलने की क्या जरूरत है। देखो मैं एक बात बोलूंगा कि पाकिस्तानी बाइक से हमारे इंडिया को क्या सीखना चाहिए। जो R S two hundred two thousand twenty three में लॉन्च हो रही है उसमें चेंज क्या हुआ है, केवल और केवल एक मीटर का चेंज हुआ है, और वो मीटर ना थोड़ा सा ऑब्वियस सा लगता है यार कि जैसे इसके अंदर है, मतलब आप ना बहुत सारी चीजें एक ही मीटर के अंदर घुसा रहे हो, एक ही मीटर के अंदर आप बहुत सारी चीजें घुसा दे रहे हो और उसके बाद में आप उम्मीद कर रहे हो जनता से कि जनता उसको प्रोडक्ट, आपके प्रोडक्ट को प्यार करेगी। तो यार ये कहीं ना कहीं हम लोगों का गलत पॉइंट ऑफ व्यू है, क्योंकि आर एस टू हंड्रेड का मीटर ना थोड़ा सा बिच किच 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 टाइप का थोड़ा सा मीटर लगता है आपके यार, बहुत कुछ घुस चुका है छोटे से मीटर के अंदर, तो वो चीज कहीं ना कहीं गलत लगती है मेरे को। बट अगेन देखो मैं उन जैसे यार देखो सुनो, मैं बहुत ज्यादा पसंद करता हूँ आर एस टू हंड्रेड को, डोमिनार को, एन एस टू हंड्रेड को, हमेशा से मेरी फेवरेट बाइक है। देखो इंडियन ब्रांड्स को केवल और केवल चाइनीज ब्रांड से ये सीखने की जरूरत है कि टाइम टू टाइम क्या अपडेट कस्टमर को चाहिए होते हैं। अब अगर आप बात करोगे कि भाई R S two hundred, N S two hundred, Dominar, ये तीन बजाज के बिल्कुल टॉप ऑलमोस्ट प्रोडक्ट है, बट इनको गियर इंडिकेटर का अपडेट कब मिल रहा है 2023 में। लेकिन जो इसका अराइवल है, जैसे अराइवल की बात करूँ जो अराइवल नहीं भी है, जिक्सर डेढ़ सौ को ले लेते हैं, उसमें गियर इंडिकेटर 2017 में आ गया था। तो ये एक बहुत बड़ा पॉइंट ऑफ व्यू है कि बजाज को या फिर किसी भी इंडियन बाइक को अगर उठना है तो उसको ये चीजें सीखनी पड़ेगी कि हम इंडियंस को क्वालिटी से ज्यादा क्वांटिटी चाहिए होती है, ठीक है। तो ये एक सीखने वाली चीज थी इस वीडियो से। हालांकि देखो कोई हेट नहीं है, मैं अपने इंडिया से बहुत प्यार करता हूँ, जय हिंद, मैं अपने इंडिया को बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन बस थोड़ा सा एक बात पे आके हम लोग अटक जाते हैं कि हमारे इंडिया में ना यार जो अपडेट का जो स्कल्पचर है वो बहुत गंदा है यार। हम लोग ना सर्विस पॉइंट ऑफ व्यू पे कंपनियां ध्यान नहीं देती हैं। अब अगर बात करो किसी बाहर के ब्रांड की, तो जैसे बजाज है, कीवे है, ये तो अलग अलग ब्रांड के मैं नाम ले रहा हूँ और दोनों ब्रांड एक इंडिया का है एक आउट ऑफ इंडिया है, तो दो अलग अलग ब्रांड के मैंने नाम ले लिए। बट सर्विस के मामले में कीवे बजाज से आगे होगा, क्योंकि उसको क्या करना है इंडिया के अंदर रह के अपनी अपनी जो इमेज है वो मेंटेन करनी है। बट बजाज को लगता है आज की डेट में कि भाई तुम्हारी मोनोपोली हो चुकी है, अब तुम्हें कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे कुछ भी ऐसा कुछ करने की, ठीक है। तो बस आज की वीडियो में यार इतना ही, मैं केवल इतना ही मैसेज देना चाहता था कि यार इंडियन ब्रांड्स को ना टाइम टू टाइम चीजें अपडेट कर देनी चाहिए और लोगों को सपोर्ट करना चाहिए। चलो थैंक यू सो मच यार हमारी वीडियो में आने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाना, वीडियो को शेयर करे बिना मत जाना, और लाइक करे बिना मत जाना, और कमेंट करके बताना जरूर कि आपका क्या ओपिनियन है इन चीजों के ऊपर। अगर किसी को मेरी बात बुरी लगी हो या ये लगा हो कि भाई मैं अपने देश से प्यार नहीं करता हूँ, तो उसके लिए हम सॉरी यार, मैं बहुत प्यार करता हूँ देश से। बस जो बातें सही हैं ऑटोमोबाइल सेक्टर्स पे लेके, अभी एक डिबेट भी होने वाली है हम लोगों की, तो ऑटोमोबाइल डिबेट्स पे भी हम लोग बात करेंगे कि इंडिया में मारुति की कौन सी गाड़ी आती है या फिर इंडिया में कौन सी ब्रांड की कौन सी गाड़ी आती है। ये तो मैंने कॉन्टेंट ही बता दिया आपको पूरा का पूरा अगली वीडियो का। तो चलो कोई बात नहीं यार, थैंक यू सो मच आपका, और सब्सक्राइब करे बिना मत जाना।
Burning in me. All of the noise turned into choirs of harmony.